Hello friends, welcome back to my channel. अक्सर जब सुबह उठते हैं तो स्किन ड्राई और रूखी सी नज़र आती है और इवन चेहरा जो फेस होता है वो बेजान और मुरझाया हुआ दिखने लगता है। और अगर हाथ से टच करें तो बहुत ही स्किन बहुत ही रफ़ और खुरदरा महसूस होती है। तो ऐसे कोई अगर दिक्कत है तो आज इस वीडियो में मैं एक ऐसे तेल लेके आई हूँ जिसकी हेल्प से अगर रात के वक्त चेहरे पे इस तेल को लगाया जाए तो स्किन इससे मुलायम, चमकदार और ग्लोइंग दिखेगी। और ये तेल स्किन के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। तो आइए जानते हैं कि इस तेल से क्या क्या फ़ायदे हैं और इसे चेहरे पर किस तरह लगाना है। हाँ बट आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं एंड बेल आइकन को क्लिक कर दें सो that आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाए। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। नारियल का तेल ये का स्किन के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद माना जाता है क्योंकि इसमें हीलिंग प्रॉपर्टीज़ होती है। नारियल के तेल स्किन को नमी देने में हेल्पफुल होते हैं और अगर यूँ कहें नारियल तेल को तो आप कई तरह से यूज़ कर सकते हो, लेकिन इसका सबसे बेस्ट टाइम होता है रात में सोने से पहले। अगर रात में सोने से पहले आप नारियल तेल का यूज़ करते हो तो इससे स्किन को ज़्यादा फ़ायदे पहुंचते हैं। ख़ासकर उस स्किन, अगर स्किन ड्राई है तो ये तेल बहुत ही अच्छा साबित होता है स्किन के लिए, क्योंकि इससे टैनिंग भी दूर होने में हेल्पफुल होते हैं। इसके अलावा अगर स्किन वक्त से पहले उसमें झुर्रियाँ पड़ रही है तो नारियल के तेल को अगर आप यूज़ करते हो तो ये झुर्रियाँ की परत को हटाने का काम करती है और स्किन को हेल्दी बनाए रखती है।
Coconut oil.
हाँ, लेकिन अगर आपकी स्किन ऑयली है तो इसके इस्तेमाल से बचें। अगर आपकी स्किन नॉर्मल है या ड्राई है तो आराम से नारियल तेल का यूज़ करें। ये स्किन को मॉइस्चराइज़ करने का काम करता है और अगर आप रात में लगाते हो अगले दिन आपको खुद ही फ़र्क दिखेगा। हाँ, लेकिन चेहरे पे आप Coconut oil जो लगा रहे हो वो वर्जिन Coconut oil का अगर इस्तेमाल करते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहता है। जो कोल्ड प्रेस्ड आता है Coconut oil, उसको उसमें चूँकि फैटी एसिड ज़्यादा होते हैं तो ये स्किन को हाइड्रेटेड रखते हैं। और अगर इस कोल्ड प्रेस्ड आप नारियल तेल को यूज़ करती हो अपने फेस पे, पहले अपने हाथों पे रख लें एंड then इसे अपने फेस पे अप्लाई करें और पूरी फेस में अच्छी तरह सर्कुलर मोशन में लगाते हुए आप इसको, इस तेल को अप्लाई करें।
अगर आप रात में नारियल तेल का यूज़ कर रहे हो तो नारियल तेल को अपने फेस पे लगाने से पहले अपने फेस को अच्छी तरह साफ़ कर लें, फेस फेस वॉश से अच्छी तरह धो लें एंड then नारियल तेल आप यूज़ करेंगे तो इससे आपकी स्किन की खोई हुई चमक भी वापस आएगी, मॉइस्चराइज भी होगा, नमी बरकरार रहेगा आपके चेहरे का और स्किन में ग्लो आएगा। नारियल तेल के अलावा अगर कोई तेल और आप अपने फेस पे लगा सकते हो तो वो है वर्जिन ऑलिव ऑयल और कैस्टर ऑयल। ऑलिव ऑयल और कैस्टर ऑयल को अगर आप किसी तरह का नाइट क्रीम यूज़ कर रहे हो तो नाइट क्रीम में ऑलिव ऑयल की कुछ बूंदें डाल दें और देन अपने फेस पे अप्लाई करें। अगर आप कोई क्रीम यूज़ कर रहे हो तो उसमें ऑलिव ऑयल की जगह पे कैस्टर ऑयल भी लगा करके आप, अगर आप अपने फेस पे इस्तेमाल करते हो तो इससे भी स्किन पे ग्लो आता है।
ओके फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हाजिर होंगे कुछ नए टिप्स के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।